मुझा करने के लिए जाएंगे उस ग्राउंड पर जिसको सबसे ज़्यादा फेमस किया था सवरफ गांगोली अपने दादा निता वहाँ पे शर्ट उतार के अपना दला यहाँ पे लिटल वेनिस करके भी एक जगा है वहाँ पे जाएंगे वहाँ पे शाय क्योंकि टाइम हमारे पास ज़्यादा बचे का नहीं हमें आज ही वे बहुत अच्छा लग रहा है वहती अमीरों का एरिया लग रहा है यह यहां से हमें पांच मिनिट तो लगने ही चाहिए हमारी टूर सब्सक्राइब दो बचे हैं हमारे पास पांच मिनिट है तो वहां हमें फटा-फट पांचना है तेजी से चलना है तेजी दिखाओ चलो अब आगे देखना में इस चमासे बाप वाप चाह लग रहा है सब बंद है ड्राउड का बंद है क्या भी बाहर से तो बहुत जबर्दस लग रहा है ग्रांग अंदर चाह के देखते हैं मजा आने वाला है यहां पर मैज भी देखनी थी मुझे लेकिन अभी कोई मैच थो नहीं रही है। इंगलंड अभी एस्ट्र्लिए टौर पे है। Bенная आपे वह घार रही है। Yeah chalda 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 chalda! यह तो private road ay आप आप प्राइव प्राइव एक बार गया गई आपको बहुत बार सही रास्ता जिखाए और टाइम पर आप अपने अउकाद दिखा देता है ऐसे होता है इसके पहले भी गूगल ने हमें ऐसी दोका दिया है एकडम पर देखो ना दो बज़ पर वह बंद है अभी हमने है वह लेकिन हम अल्रेडी पांच मिलेट लेट हो चुके है यह यहां का इंट्रंस आप आ सकते हैं यहां से खीचुए ताकत से दो बज़ की टूर थी अभी दो आट हो चुके हैं टूर अल्रेडी स्टार्ट हो गई है यह हमें अभी बताएंगे कहां चाना है टूर के हमारी 1983 की वर्ल कप ट्रॉफी वह देख ली एंट एस ओरिजिनल ट्रॉफी यह लॉंग रूम है यहां के मेंबर्स बैठे रहते हैं आप उनकी मेंबर्शीप ले सकते हैं जिसकी 500 अन्यूल फीज है बट उसका वेटिंग टाइम है 27 साल बहुत जादा है यह जो मेन एंटरं यहां से विजिटिंग टीम माति है जैसे अगर इंजिया अगर इंग्लं केलने आघीये तो इंडियन टीम यहां से अंटर करेगी और प्लेयो स्क्वास्च देगरें तो उनका कुछ होगा लेकिन ऐसा कुछ है नहीं इनके आना पहले जो यहां की जो लोग थे उनको खेलने के लिए ग्राउंड नहीं था तो एक थामस लॉड़कर की जो इनसान थे उन्होंने ये ग्राउंड तो पहले इनको रेंट पे दिया कर देते आनों उसके बाद एमसे से ने इसको खरीद लिया तो फिर इसका कुछ नाम रखना था इसलिए उन्होंने पर जो उनका सरनेम था उसी को इस ग्राउंड का नाम दे दिया लॉड्स टोटल कैपेसिटी ग्राउंड की 31,000 है वो जो दो पैबिलियन है दो स्टैंस है बोस साइड का इन इस साइड क जो बीच वाल है वो तो बहुत पुराना है यह अभी-अभी बने है वहीं पर कमेंटेटर बैठते हैं सुनिल गावस का आका चुपरा आका चुपरा का तो वो उधर ही दे देता है मूंबाइ स्टूडियम में तो बीचता ही नहीं सुनिल गावस का रहा तो उसको जो बीच विजिटर्स की तूब ग्राउंड पर जाते हैं यहां पर प्लेयर्स बैठते हैं आज हम लोग बैठ रहे हैं क्या वाद है इस सीट पर इंगलंड का कैप्टन बैठता है उनका ऐसा कहना है और यहां साइड में एंड्री प्लेंट बैठता गा जिन नहीं यहां पर अंडेट बनाई है लॉड्स में उनका नाम यहां पर हैं जिन्होंने फाइव एकेट्स या उसे ज्यादा लिया हुआ हुआ है मैच इंगलंड की हैen जो about इंगलंड की हैं यहां पर पूरानी रो में इसलिए यहां पर शावर वाशर भॉस्पल्म्स ब्सफश्यादा ठेंगे हैं यहां पर कुछ कुछ फोटोज रखी हैं इंगलंड टीम की जो मेजर विंसें फीम्सीकेवी नारी लोगोों और निलोगों के यह बहुत बड़ी लग रहे थी इसे तो बहुत छोटी है यही तो पूल रहा था मुहमत कैफ को एक रन ले पिर मुहमत कैफ ने चक्का वारा था यह वही बैलकोनी जहां पर सरफ दांगोली ने अपने दादा ने टिशिट उता रही थी नैट वेस्ट में जीतने के बाद विवरा सिंग और महमत कैफने बहुत अच्छी पारी खेली थी वह वाली मजा आ गया था वह पारे देखें यह हैं विजिटर्स की रेसिंग रोम वि लेटेस नाम जो है केल राहूल ने बनाया था 129 अच्छिन तेलोल करने आज तक लॉट्स पर कभी 100 नहीं बना पाया है तो थाज़जन टू में 109 राहूल ग्रवीड का जो लास्ट वर था मतलब इंगलेंड का उनको पता था कि यहां पर अभी तक यहां पर नाम नीज बॉर्ड पर तो उन्होंने यहां के अटेंड से पूचा था कि सबसे लग्या सीट यहां के कौन सी है जो दिलशान ने बनाया था तो वह सेट में बोलाता कि शाइद की दिलशन ने वही पर हम्ड़ पनाया था आप वहां पैठ सकते हैं रावल दूरव सवरफ गांगुली ने इस बैलकनी को सबसे ज़दा पॉपलर किया है यहां पर टी-शेट उतार के लेकिन उनको 100% मैच वी फाइन हुई थी मैला जेवर जने संगर कारा वन आप मैं फेवरे इंजर मामुल हाथ बहुत अच्छा ग्राउंड लग रहा है बहुत ज्यादा वहां पर ही एटे-3 में कपिल देव को प्रॉफी हैंडोर की थी वर्ल कप प्रॉफी जो इंडिया ने फर्स टाइम जेते थी नाइटे-3 में इनके अग्वार्डिंग जो देखे हैं हमने वीडियो भी इंडियस एंडियस जो उस टाइम थे उनके सारे फैंस पीच पे आ ग आ कि अगा हह लेक्त प्रॉफी अगर यहां पर ऑप टेस्ट्ट में देखने आता है अगर इस टेस्ट में अच्रह नॉटे थी के पैलिफादी के अधे यहां पर हम ज्गेभाह ए इजय को यहां फे लोग ना फाग नहीं बोला है इसको, इसको बोल रहे हैodies इसको बोल रहे है, मिस्क बोलना वहां पे इंडॉर क्रिकेट सेंटर है यह पे दो स्टेचु है यहां पर बॉलर क्या आएक बयं बैत्टर का यह नर्सरी ग्राउंड है यहां पर पहले पाइनेपल की खेती होती थी पर जो हेंडरसन थे पाइनेपल के लिए बहुत पेमस थे उन्होंने तो एमसी सी को बेच दिया 82 स्टेप से यहां पर कि पूरा मेडिया सेंटर है यहां पर जॉर्नलिस बैठते हैं फोटोग्राफर्स बैठते हैं यह मैगनेट ले ले लेते हैं विश्ट्य आपड़ ट्रिकेट बैठ पर लिए फोकेस्ट्रिक के तरह हुआ कर देए उसका इवालुशन हुआ है इस तरह से भी मैड़ लॉट्स की हमारी विजित कंप्रीट हो चुकी है गाइड़ टूर था डेढ़ गंडे का टूर था यह वाला इसका टिकेट जो है 26 पर है तो आप यहां पर आने से पहले टिकेट अपना उनलाइन बुक कर सकते हैं जैसे हम 5-7 मिन लेट पूर था हमारा वो मिस हो गया तो नहों ने कहा था कि बाद में देख लीजिए लेकिन बाद में जब गए तो लेट मत होना क्योंकि आपक जो आशेस एंड वोल्ड कप 1983 वाला वो सब मिस हो जाएगा अभी निकलते हैं हम लोग लिटल वेनिस वेनिस कहा है वह तो हम लोग जानी बाएंगे ना अभी तो लिटल वेनिस जाएंगे जब काम आपका ओरिजनल प्रोड़क्स ते नहीं बन दा ना दोस्तें फेक है सारे के सारे वाइट है जो कैनरी वाफ में कहते हैं वहां पे बहुत ही उची बिल्डिंग थी काइस क्रैपर एंड इट साइड में आये हैं तो बहुत ही जबरदर वाइट कलर की बिल्डिंग है बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है BMW मीनी कुपर अब खुले में पार्क कर दिया है और यह सब उनके घर है कैसे इम्मत होती है यार अपनी तो गाड़ी के लिए शेड बनाया जाएगा शेड के अंदर उसको कवर भी चड़ाया जाएगा देखो ना यह इतनी अच्छी गाड़ी बाहार खड़ी कर दिये सी यह अच्छी कि यहां पर कोई से स्क्राच मार के नहीं जाता है चावी से करके हुए जा रहा है यह देखो यार क्या गाड़ी है पांच चुके लेटिल बनी बहुत ही जबाज आसते हैं दूप रहती तो बहुत अच्छा लगता यहां पर देटाइम में थोड़ा और कि यहां लोग कुछ करते हैं इसमें कचल अडालते रहते हैं हम लोग ईसे कैणाल के साइड में बहुत सारी बौह्य रखती हैं और योट में रेच्ट्रों क्याफे इन हो बनाए हुए हैं और उसकी राइट भी हुती इसके अब टामें चारी हुआ है विंटर है इसलिए य अभी निकलते हैं लंडन लिवर्पूल स्टीट जहां से हमें मिलेगी इपसेची ट्रेन के बाद तो हम लोग कबस टैवेलिंगी है और मौसम भी बहुत खराब हुजगा है बारेज भी हो रही है दिमे दिमी तो अभी इस वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं आज का व्लोगिंग हमारा पसल आया तो प्लीज दो लाइक शेर और सब्स्प्राइब थैंक्यू मिलते हैं नए व्लोग में